हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाए हैं और ये क्वेश्चंस आपको आने वाले एग्जाम में ज़रूर हेल्प करेंगे। वीडियो को एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी ज़रूर करें चैनल को सपोर्ट करने के लिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं, Who became the first women Supreme Court जज ऑफ पाकिस्तान? आपको बताना है पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी। ऑप्शन है आपके पास खालिदा जान, आयशा मलिक, कुलसुम भट्टू या फिर रेहाना सईद। तो इसका सही आंसर है part B, Ayesha Malik Pakistan Supreme Court की पहली महिला जज बनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India's first mobile honey processing van has been launched in which state UT? आपको बताना है किस रियासत या यूनियन टेरिटरी में इंडिया की पहली हनी प्रोसेसिंग वैन को लॉन्च किया गया। ऑप्शन है आपके पास जम्मू एंड कश्मीर, उत्तर प्रदेश, गुजरात या फिर केरला। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी, उत्तर प्रदेश में इंडिया की पहली हनी प्रोसेसिंग वैन को लॉन्च किया गया और इस वैन को लॉन्च किया Khadi and village industries commission ने और इसको उत्तर प्रदेश के विलेज सिरोरा जो कि गाजियाबाद में आता है वहां पर इसको लॉन्च किया गया। दोस्तों याद रखें कि ये वैन आठ घंटों में तकरीबन 300 केजी हनी को प्रोसेस कर सकती है। इस पे तकरीबन 15 लाख का खर्चा आया है इस वैन को बनाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the mission launched by the Western Zone of Indian Railway to track the lost belongings of passengers. आपको बताना है वेस्टर्न रेलवे ने हाल ही में यात्रियों का जो कोई चीज़ खोया होता है उसको वापस करने के लिए इनमें से कौन सा मिशन लॉन्च किया गया। ऑप्शन है आपके पास मिशन ईमानदारी, मिशन अमानत, मिशन इंसानियत या फिर मिशन भारत। इसका सही आंसर है part B, mission Amanat Western Zone Railway Indian Railways ने लॉन्च किया, जो पैसेंजर्स की अगर कोई खोई चीज़ है उसको ढूंढने में और फिर वापस करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, DRDO successfully test fired an extended range of C to C BrahMos supersonic cruise missile for Indian Navy, what is its range? आपको बताना है हाल ही में डीआरडीओ ने इंडियन नेवी के लिए सी टू सी मार करने वाला ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया। आपको बताना है सुपरसोनिक एक्सटेंडेड इस मिसाइल की रेंज क्या रहेगी। ऑप्शन है आपके पास 1200 किलोमीटर, 800 किलोमीटर, 450 किलोमीटर या फिर 150 किलोमीटर।
इसका सही आंसर है 450 किलोमीटर। दोस्तों यहाँ पर आप ये याद रखें कि ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का तजुर्बा 11 January 2021 को किया गया आईएनएस विशाखापट्टनम से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who chaired the 19th meeting of National Tiger Conservation Authority? आपको बताना है 19वीं मीटिंग जो हुई नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, उसकी सदारत इनमें से किसने की? ऑप्शंस हैं नरेंद्र मोदी, अमित शाह, भूपेंद्र यादव या फिर जोगेश मित्रा। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट डी, भूपेंद्र यादव, जो कि union minister for environment, forest and climate change हैं। दोस्तों यहाँ पर आप ये याद ज़रूर रखें कि भूपेंद्र यादव ने इस मीटिंग में कहा कि इंडिया में फ़िलहाल 51 टाइगर रिजर्व्स हैं। और दोस्तों अगर हम नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की बात करें तो इसको इस्टेब्लिश किया गया है 2005 में, जब टाइगर टास्क फोर्स ने उसके लिए रिकमेंडेशन की। और ये जो इस्टेब्लिशमेंट है ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर में इसको इस्टेब्लिश किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who became the seventy third grand master of India recently? आपको बताना है हाल ही में इंडिया के सेवेंटी थर्ड ग्रैंड मास्टर कौन बने। ऑप्शंस आपके पास वरुण आनंद, किशोर रावत, भारत सुब्रमण्यम या फिर योगेश सिंह। इसका सही आंसर रहेगा part C, Bharat Subramaniam India के सेवेंटी थर्ड ग्रैंड मास्टर बने। दोस्तों यहाँ पर याद रखें कि भारत सुब्रमण्यम ने इटली में वर्जिनी कप ओपन में अपना तीसरा और आखिरी ग्रैंड मास्टर नाम को कंप्लीट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, When is National Youth Day observed in India? आपको बताना है इंडिया में नेशनल यूथ डे कब मनाया जाता है। ऑप्शंस आपके पास जनवरी ट्वेल्थ, जनवरी थर्टीन, जनवरी फोर्टीन या फिर जनवरी फिफ्टीन। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी, जनवरी ट्वेल्थ को मनाया जाता है इंडिया में ने, नेशनल यूथ डे। दोस्तों यहाँ पर आप ये ज़रूर याद रखें कि साल 2022 के लिए नेशनल यूथ डे का थीम है युवा उत्सव नए भारत का।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how many athletes are there currently in the list of athletes selected for target Olympic podium scheme? Options हैं 503, 402, 301 या फिर 200। इसका सही आंसर रहेगा part C 301। Next important question है, who has been awarded with the 12th Bharat Ratna Doctor Ambedkar Award 2022? आपको बताना है इनमें से किसको 12th Bharat Ratna doctor Ambedkar award से नवाजा गया। ऑप्शंस आपके पास अंजलि भागवत, स्मृति ईरानी, हर्षाली मल्होत्रा या फिर दीपिका पादुकोण। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, हर्षाली मल्होत्रा को साल 2022 का भारत रत्न भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड से नवाजा गया। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर आप डेली वीडियोस, अपडेट्स, नोटिफिकेशंस पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और साथ में अगर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक आपको ज्वाइन बटन में मिल जाएगी। तो टेक केयर एवरीवन।